हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत ही शानदार तरीके से कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं UPSC mathematics optional paper 1, जो कि एग्जाम हुआ है 2022 का। तो अभी जो है वो हम इस पेपर का पूरा डिटेल में एनालिसिस देखेंगे, किस टाइप का क्वेश्चन आया है, कौन-कौन से क्वेश्चन का पैटर्न जो है वो चेंज हुआ है, इस बार 2021 के कंपेयर में 2022 में किस तरीके का पैटर्न रहा है, और इससे हमारी एक एक्सपेक्टेशन भी हो जाएगी कि 2023 में जो पेपर होने वाले हैं वो किस लेवल पे जाएंगे, किस तरीके के क्वेश्चन जाएंगे, ठीक है। और अगर आप 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी यूजफुल वीडियो रहने वाला है। तो इस वीडियो को पहले आप डिटेल में देखिए और डिटेल में देखने के बाद बाद में आप इसमें नोट भी कर ले कर सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस टॉपिक से आया है और किस तरीके का आया है, ठीक है। तो 2023 का तो प्रीलिम्स बहुत ही नज़दीक है, अब होने वाला है। जिन जो लोग 2023 को अटेम्प्ट कर रहे हैं वो ऑलरेडी अपना ऑप्शनल प्रिपेयर कर चुके होंगे। अब बात करते हैं 2024 को अटेम्प्ट करने वाले, तो वो स्टूडेंट जो 2024 को अटेम्प्ट कर रहे हैं, 20 सितंबर से 2024 से जो है वो आपका UPSC का सिविल सर्विस जो एग्जामिनेशन है उसका मेंस एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा 20 सितंबर से। तो जाहिर सी बात है कि सितंबर के एंड वीक में जो है वो आपका UPSC mathematics optional का पेपर होने वाला है। तो आज देखो, आज हम लोग हैं मई में, ठीक है। मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, है ना, सितंबर, तो 4 महीने इधर के और एक साल उधर के, तो कुल मिला के आपके पास 16 मंथ्स हैं और ये सफिशियंट है 2014 के लिए UPSC mathematics optional को प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है। तो आइए इस वीडियो में बने रहिए और देखते हैं कि किस तरीके का क्वेश्चन जो है वो आया है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं या फिर वो अभी कॉलेज में हैं, first year, second year, third year, और वो देखते हैं कि उनका mathematics Optional है तो वो फर्दर चूज करने की कोशिश करते हैं। तो उनके लिए भी ये बेहतर है, इससे पैटर्न आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके के होते हैं। जैसा कि पुराने व्यूवर्स को सभी को पता है कि किस तरीके के पैटर्न है, लेकिन जो नए व्यूवर्स हैं उनके लिए एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। ये हमारा पेपर 1 है, UPSC mathematics Optional में दो पेपर होते हैं, ढाई ढाई सौ मार्क्स के। ये हमारा पेपर 1 है। तो ढाई सौ मार्क्स के पेपर हैं, 3 घंटे मिलते हैं। टोटल जो क्वेश्चन होते हैं वो 8 होते हैं। 8 क्वेश्चन में से आपको क्या करने हैं, दो सेक्शन में बटे रहते हैं, सेक्शन ए और बी। तो उसमें से आपको जो है वो दो दो क्वेश्चन दोनों से और एक क्वेश्चन किसी एक से आपको सॉल्व करने होते हैं। तो ये पूरा पैटर्न है। अब देखो इसका ऐसे कि इसमें 1 2 3 4, तो ये 4 क्वेश्चन है, यहाँ पे हो जाएगा 5 6 7 और 8, ये 8 क्वेश्चन है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो आपका जो कंपलसरी है वो ये वाला कंपलसरी है, ये जो वन और फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है ये कंपलसरी है, ये आप अगर छोड़ोगे तो आपका जो मार्क्स है वो कट जाएगा। अब इसके अलावा आप एक क्वेश्चन इसमें से तीनों में से कोई एक अटेम्प्ट कर लो और एक तीनों में से एक अटेम्प्ट कर लो, तो दो क्वेश्चन ये आप यहाँ से देखो, एक मिनट, कंपलसरी वाले आपके हो गए दो क्वेश्चन प्लस एक क्वेश्चन इस ग्रुप से, एक क्वेश्चन इस ग्रुप से, टू, और बच गया वन क्वेश्चन, उसको आप किसी भी ग्रुप से सॉल्व कर सकते हो, सेक्शन ए या सेक्शन बी, और इस तरीके से वन जोड़ दोगे तो टोटल हो जाएगा फाइव क्वेश्चन, फाइव मल्टीप्लाई फिफ्टी, ये आ गया टू फिफ्टी। तो कुल जो मार्क्स है वो ऐसे रहता है, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन किस तरीके का है और कहाँ से आया है, किस टॉपिक से आया है। अब जैसा कि आपको पता है कि ये जो क्वेश्चन नंबर वन है ये हमारा कंपलसरी है, तो क्वेश्चन नंबर वन में पांच क्वेश्चन होते हैं दस दस मार्क्स के, और उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव में पांच क्वेश्चन होते हैं दस दस मार्क्स के। तो क्वेश्चन नंबर वन का पहला देखते हैं, ये कंपलसरी है, छोड़ना नहीं है। अगर इसका एक क्वेश्चन भी आप छोड़ोगे, ठीक है, तो आप अपने मार्क्स को जो है वो लूज कर दोगे, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखना है। अच्छा, क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले एक दो क्वेरी आप लोगों की डिस्कस कर लेता हूँ। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो जिनका ये क्वेरी होता है कि उनका जो बाकी के जीएस का जो मीडियम है वो हिंदी है, ठीक है, और वो चाहते हैं कि mathematics जो है वो इंग्लिश में दे, तो ऐसा पॉसिबल है, ठीक है। आप ऐसा UPSC है ना, आप UPSC जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होते हैं मेंस, उसमें आप ऐसा कर सकते हो। इसी का जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस है उसमें आप हिंदी में नहीं लिख सकते। ध्यान से सुनना, आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में हिंदी इंग्लिश में लिख सकते हो, जो जिसमें चाहो। जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस है उसमें आप mathematics Optional लेते हो तो आपको केवल और केवल इंग्लिश में ही लिखना पड़ेगा, ये ध्यान से याद रखना। जब हम लोग इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का पेपर डिस्कस करेंगे तो उस टाइम में भी मैं बता दूंगा, इस बात को ध्यान में रखो। फिर आगे बढ़ते हैं, चलिए आ जाते हैं। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला सेक्शन है हमारा। तो ये है सेक्शन ए। आपको पता है कि एक क्वेश्चन जो है वो यहाँ से कंपलसरी है और प्लस वन एक और करने हैं, तो दो क्वेश्चन इस ग्रुप से आपको मिनिमम तो है वो करना ही है। और ये जो सेक्शन है वो काफ़ी इजी वाला सेक्शन होता है। क्यों इजी वाला सेक्शन होता है तो वो हम लोग अभी जानने वाले हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आप देखो, पहला जो क्वेश्चन है ये इंग्लिश वाला देखना, आप अगर हिंदी में कंफर्टेबल हो हिंदी में भी देख सकते हो। Prove that a prove that any set of n linearly independent vectors in the vector space V of dimension n constitute a basis of V। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये यहाँ पे आप मार्क कर लेना, ये है Linear Algebra का क्वेश्चन। और Linear Algebra में जो लीनियर कॉम्बिनेशन होता है उसका ये क्वेश्चन है। तो लीनियर कॉम्बिनेशन या डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट जो टॉपिक है उससे ये रिलेट करता है, ठीक है। तो Linear Algebra का क्वेश्चन है, linearly independent and dependent topic से रिलेटेड है।
क्वेश्चन नंबर बी देखो, ये जो क्वेश्चन है ये अगेन आपका Linear Algebra का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है? Linear Algebra का। और Linear Algebra में कहा तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो टॉपिक है उस टॉपिक का ये क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली लिखा हुआ है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। आप जब पूरे सिलेबस को प्रिपेयर करोगे तो आपको क्वेश्चन देखते ही पता लग जाएगा कि, कि आ, किस चैप्टर से है और किस टॉपिक से है, ये इजीली आप आइडेंटिफाई कर पाओगे, ठीक है। सी की बात करें तो जो क्वेश्चन नंबर सी है वो हमारा है Calculus का, और Calculus में भी फंक्शंस ऑफ वन वेरिएबल्स है, फंक्शंस ऑफ वन वेरिएबल हमें पढ़ने होते हैं, functions of one variable, functions of two variable और फंक्शंस ऑफ थ्री वेरिएबल। तो ये जो क्वेश्चन है वो हमारा फंक्शंस ऑफ वन वेरिएबल का क्वेश्चन है। इजी क्वेश्चन होता है वन वेरिएबल वाला सारे के सारे। ये जो डी नंबर क्वेश्चन है वो आपका Calculus से ही है और Calculus के अंदर इंटीग्रल Calculus से है, ठीक है। और इंटीग्रल Calculus के अंदर जो है ये जो टॉपिक है वो आपका रहने वाला है कन्वर्जेंस ऑफ इम्प्रॉपर और फाइनाइट इंटीजर इंटीग्रल, ठीक है। तो उससे ये पूरा का पूरा टॉपिक है। तो सिंपल सिंपल देखो तो ये जो है वो आपका मेनली डिफरेंशियल Calculus का है, ये इंटीग्रल Calculus का है। और इस तरीके से देखो तो पूरा का पूरा बैलेंस हो गया क्वेश्चन नंबर वन में। आपको Linear Algebra के क्वेश्चन मिल गए, ठीक है, आपको फिर जो है वो Calculus के क्वेश्चन मिल गए, Calculus में दोनों Calculus मिल गए आपके इंटीग्रल भी और डिफरेंशियल भी। अब देखो ये जो ई नंबर क्वेश्चन है ये आपका क्वेश्चन जो है वो Analytic Geometry का क्वेश्चन है। आप कहते हो ना Analytic Geometry या थ्री डी कहते हो आप, तो थ्री डी का क्वेश्चन है। और थ्री डी में कहाँ से है? स्पीयर जो टॉपिक है थ्री डी के अंदर वहाँ से ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका टोटल के टोटल पाँच क्वेश्चन हो गए और ये एक क्वेश्चन के दस मार्क्स तो फिफ्टी मार्क्स हो गए। ये कंपलसरी है, आपको करना है, ठीक है। जैसा कि आपने देखा क्वेश्चन नंबर वन में टोटल पाँच क्वेश्चन थे, ए बी सी डी और ई, ठीक है। तो कुल मिला के पाँच क्वेश्चन हो गए और पांचों के लिए दस दस मार्क्स मिलते हैं तो पचास मार्क्स हो गए। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू में जो है वो थ्री क्वेश्चन होंगे, दो पंद्रह मार्क्स के और एक दस मार्क्स के। अब यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे ये जो पहला नंबर क्वेश्चन है ये अगेन Linear Algebra का क्वेश्चन है और Linear Algebra में कहाँ से है तो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। उसमें आप पढ़ोगे रो रिड्यूस मेथड। अब इसकी टू का बी की बात करें तो टू का बी जो है वो ये Calculus का क्वेश्चन है और Calculus में कहाँ से, तो Calculus में आप लंगराज मल्टीप्लायर्स पढ़ोगे, ये वहाँ का क्वेश्चन है, ये अगेन फिफ्टीन मार्क्स का है। तो फिफ्टीन मार्क्स ये और फिर फिफ्टीन मार्क्स ये, ये हो गया थर्टी मार्क्स। अब टू का जो सी नंबर क्वेश्चन है ये है Analytic Geometry का क्वेश्चन। Analytic Geometry में कहाँ से आया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वो है कनिक्वाइड।
ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको स्टार पॉइंट बना सकते हो। जब भी आप तैयारी करना आप इस टॉपिक को बिल्कुल मत छोड़ना। ये हर साल अप्रॉक्स आप कह सकते हो मैक्सिमम टाइम रिपीट हुआ है, है ना, कुछ साल नहीं भी आया लेकिन मैक्सिमम टाइम इस टॉपिक से जो क्वेश्चन है वो आते ही आते हैं। और मार्क्स भी देख लो ट्वेंटी मार्क्स के हैं, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना है। चलो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। अब क्वेश्चन नंबर थ्री का जो पहला क्वेश्चन है इसमें आप देखोगे दो पार्ट है। क्वेश्चन नंबर एक का दो पार्ट है, एक prove that P is sub space of R R Q और find the basis of the dimension of P. तो दो क्वेश्चन है, दोनों के लिए टेन टेन मार्क्स का है, तो कुल मिला के ट्वेंटी मार्क्स हो गया। और ये दोनों जो क्वेश्चन है ये आपका क्वेश्चन जो है वो Linear Algebra, और Linear Algebra के अंदर कहाँ से, तो vector space and sub space. तो vector space and sub space के अंदर है, Linear Algebra के अंदर जो है वो ये आप टॉपिक पढ़ोगे और दोनों के दोनों क्वेश्चन आपको वहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि Linear Algebra का कितना ज़्यादा वेटेज है, पर Calculus का एनालिटिकल ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। चलो इसकी बी नंबर क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपका इंटीग्रल Calculus का क्वेश्चन है, और इंटीग्रल Calculus में ये है जो हमारा डबल इंटीग्रल होता है ये उसका क्वेश्चन है। तो इंटीग्रल Calculus के अंदर का ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन है। अगर सी नंबर क्वेश्चन की बात करें तो ये हमारा अगेन एनालिटिकल ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, और एनालिटिकल ज्योमेट्री में ये स्फीयर का क्वेश्चन है। तो इस बार देख सकते हो एनालिटिकल ज्योमेट्री के अंदर स्फीयर से दो दो क्वेश्चन जो है वो आ गए हैं, एक बीस मार्क्स के और एक जो है वो फिफ्टीन मार्क्स के। तो एनालिटिकल ज्योमेट्री भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस सेक्शन का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर का जो पहला टॉपिक है ये हमारा Linear Algebra का टॉपिक है, ठीक है। और इसमें जो है वो आपको आइजन वैल्यू वगैरह फाइंड करने हैं, तो ये काफ़ी इजी होता है वेक्टर स्पेस वाला सारे के सारे, और मैट्रिसेस वाला आ जाते हैं तो वो काफ़ी इजी होते हैं। इस बार मैट्रिसेस जो है वो बेसिक क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछा गया है, तो इस बार ध्यान रखना जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में देने वाले हैं मैट्रिसेस क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे जरूर। चलो इसके बी नंबर क्वेश्चन की बात करें तो ये हमारा Calculus का क्वेश्चन है, और Calculus में डिफरेंशियल Calculus का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सी की बात करें तो ये अगेन एनालिटिकल ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, और एनालिटिकल ज्योमेट्री के अंदर जो इंटरसेक्शन ऑफ जो प्लेन है और कोन है वो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि Calculus किसी में ट्वेंटी मार्क्स का है तो किसी में एनालिटिकल ज्योमेट्री ट्वेंटी मार्क्स का है, तो ये पूरा का पूरा वेटेज रहने वाला है। और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या करना चाहिए कि मिनिमम आपको थ्री क्वेश्चन जो है वो इस ग्रुप से टारगेट जो है वो करने चाहिए, और बाकी के दो क्वेश्चन जो है वो अगले ग्रुप से करने चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो आपको अगले ग्रुप में देखने के बाद पता लग जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं ग्रुप नंबर टू यानी कि सेक्शन बी। अब सेक्शन बी में ये कंपलसरी है, इसको आप छोड़ नहीं सकते, और कंपलसरी का जो पहला क्वेश्चन है वही क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो क्वेश्चन है ये आपका ओडीई का है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। और ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में किस टॉपिक से है, तो जो एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन होता है और इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है, ये उससे रिलेटेड जो है वो टॉपिक आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप इंटीग्रे इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना सीखोगे, तब जाके एग्जैक्ट डिफरेंशियल निकालना सीखोगे। एक्चुअली अगर हम कंपेयर करें तो ओडी भी इस ग्रुप में सबसे इजी वाला टॉपिक है। जैसे उसमें Linear Algebra सबसे इजी वाला है, उसके बाद Calculus एनालिटिकल ज्योमेट्री, इसमें ओडी सबसे आसान है। जब आप पढ़ोगे तो काफ़ी मज़ा आएगा। तो ये क्वेश्चन है, सब टेन टेन मार्क्स के होंगे, चूँकि पाँच क्वेश्चन होंगे इसमें। क्वेश्चन नंबर बी की बात करते हैं तो ये अगेन ओडी का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखोगे ओडी डोमिनेट करेगा, वहाँ पे Linear Algebra डोमिनेट कर रहा था। तो ये ओडी के अंदर जो ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी है उस उस टॉपिक से रिलेटेड है। जो क्वेश्चन नंबर सी है, ध्यान देना, ये जो क्वेश्चन नंबर सी है ये आपका डायनेमिक्स का क्वेश्चन है। और यहीं पे जो है वो बच्चे मार खाते हैं क्योंकि ये फिजिक्स का टॉपिक हो जाता है, स्टैटिक्स और डायनेमिक्स। तो यहाँ पे कई बार स्टूडेंट जो है वो डिफ़िकल्टी फेस करते हैं। तो आपको उतने डायनेमिक्स तो प्रिपेयर करने होंगे जितने से आप कंपलसरी कर सको, वरना आप जब छोड़ोगे तो टेन मार्क्स आप लूज़ कर जाओगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो कि ट्वेंटी मार्क्स का वेटेज है डायनेमिक्स का, तो ऐसे में तो आप काफ़ी ज़्यादा लूज कर जाओगे। क्वेश्चन नंबर डी जो है वो अगेन डोमिनेट कर रहा है डायनेमिक्स का। आमतौर पे ये स्टैटिक्स होता है, लेकिन यहाँ पर भी डायनेमिक्स ही है। तो टेन और टेन ट्वेंटी मार्क्स जो है वो डायनेमिक्स डोमिनेट कर रहा है और ट्वेंटी मार्क्स जो है वो ओडी। तो यहाँ पे देख सकते हो वेटेज दोनों का बराबर हो गया। क्वेश्चन नंबर ई जो है ये आपका Vector Analysis का क्वेश्चन है, ये डोनेट ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन है। और ये जो क्वेश्चन है ये कर्ल एक टॉपिक है, Vector Analysis के अंदर पढ़ोगे उसके अंदर जो है वो ये आपको मिलेगा। वेक्टर Calculus बोलो या Vector Analysis बोलो, एक ही बात है। तो ये टेन मार्क्स के क्वेश्चन है और इस तरीके से आपके कितने फिफ्टी मार्क्स हो गए। तो आप ध्यान दे रहे हो ना कि डायनेमिक्स को इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि आप डायनेमिक्स इग्नोर करोगे आपके ट्वेंटी मार्क्स तो ऐसे ही चले गए कंपलसरी वाला। चलो अब देखते हैं कि एक क्वेश्चन यहाँ से फुल करना होता है या आपकी मर्जी है तो आप दो भी कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, किस तरीके से UPSC सेट करता है क्वेश्चन। सिक्स का पहला ए नंबर क्वेश्चन देखो तो ये स्टैटिक्स का क्वेश्चन है। और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है कि स्टैटिक्स जो है वो ज़्यादा ईजी होता है कंपेयर टू डायनेमिक्स, ठीक है। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और, और हो सकता है। मुझे जो है वो पर्सनली स्टैटिक थोड़ी सी ज़्यादा ईजी लगता है कंपेयर टू डायनेमिक्स। तो यहाँ पे देखो ये ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। वहाँ पे टेन टेन मार्क्स के दो थे, ट्वेंटी मार्क्स के थे, और यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स के एक ही क्वेश्चन है। बी नंबर क्वेश्चन देखो तो ये आपका ओडीई का है। ओडीई करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ओडीएससी आपका काफ़ी ज़्यादा बनता है। और ये स्टैटिक के अंदर मैंने नहीं बताया, स्टैटिक के अंदर एक कॉमन कैटेनरी जो है वो टॉपिक है उसके अंदर है। जैसे आपने देखा होगा वो बिजली के तार लगे होते हैं ना, तो आपको दिखा होगा कि ऐसे बीच में नीचे जाते हैं, ठीक है। तो ये झुका हुआ दिखाई देता है। आप अगर बस वगैरह से ट्रैवल करोगे तो लगेगा कि ऐसे झुका हुआ है, कि पहले टाइट होता है फिर झुका हुआ होता है फिर टाइट हो जाता है। तो ये जो कैटेनरी बनता है इसी को कॉमन कैटेनरी कहते हैं। ये आप पढ़ोगे, जब पढ़ोगे उस टाइम में पढ़ोगे। चलो ठीक है, तो बी नंबर क्वेश्चन हो गया ये हमारा ओडी का। और ओडी में कहाँ से, तो वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, ये एक मेथड है, उस मेथड को आप यहाँ पे पढ़ोगे, ठीक है। देखो यहाँ पे मेंशन है वेरिएशन ऑफ पैरामीटर का यूज करके इसको आपको फाइंड करना है। चलो बहुत सारे मेथड है, वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, पैरामीटर है, चारपीट मेथड है, तो वो सारे मेथड पढ़ोगे। यहाँ पे फिफ्टीन मार्क्स का जो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर सी की बात करें तो ये Vector Analysis का क्वेश्चन है, और Vector Analysis के अंदर जो ग्रीन थ्योरम्स है, ग्रीन्स थ्योरम है ना, ये उससे रिलेटेड क्वेश्चन। देखो यहाँ पे वेरीफाई द ग्रीन्स थ्योरम्स, एक होता है प्रूफ करना, ठीक है, और एक होता है वेरीफाई करना। तो आपसे वेरिफिकेशन पूछा गया है। UPSC में जो थ्योरम्स हैं प्रूफ करने के लिए बहुत ही कम आते हैं, उस थ्योरम्स पे बेस्ड जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा आते हैं, तो इस बात पे हमें ध्यान देना है। फिफ्टीन मार्क्स का है। तो आप इसमें देखो तो ओडी जो है वो आपका फिफ्टीन मार्क्स का है, Vector Analysis जो है वो फिफ्टीन मार्क्स का है, और ट्वेंटी मार्क्स का इसमें आपको स्टैटिक्स देखने को मिलता है। तो इस तरीके से इसको बैलेंस किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, जो पहला क्वेश्चन है वो सीधे सीधे आपको दिख जाएगा कि ये Vector Analysis का क्वेश्चन है, Vector Analysis का क्वेश्चन है। और Vector Analysis के अंदर अगेन एक थ्योरम है, स्टॉक थ्योरम, तो ये उसका क्वेश्चन है। और अगेन आपको ये वेरीफाई के लिए ही मिला है। मैंने अभी बोला ना कि UPSC थ्योरम कम पूछता है, ये वेरिफिकेशन ज़्यादा पूछता है। तो आप याद रखना, आप पहले थ्योरम प्रैक्टिस करना, थ्योरम के ऊपर बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व करना, क्योंकि प्रॉब्लम जब तक आप सॉल्व नहीं करोगे आप वेरीफाई नहीं कर पाओगे, थ्योरम जाके वहाँ नहीं लिख सकते। इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसका वेटेज आप देख लो, वेटेज है ट्वेंटी मार्क्स का, तो काफ़ी बढ़िया वेटेज है। अगेन जब इसकी बी नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो देखते हैं आपको पता लग गया होगा कि ये डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है, तो ये ओडी का है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, और ये अगेन आपका क्वेश्चन है फिफ्टीन मार्क्स का। और उसके अंदर एक आप फार्मूला पढ़ोगे, थ्योरम पढ़ोगे, लैपलेस ट्रांसफॉर्मेशन, तो ये उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मेंशन भी है लैपलेस ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सी की बात करें तो ये अगेन आपका स्टैटिक्स का क्वेश्चन है, और स्टैटिक्स के अंदर जो इक्विलिब्रियम वाला चैप्टर है तो ये उससे रिलेटेड है। ये थोड़ा सा वर्चुअल वर्क हो गया, इक्विलिब्रियम हो गया, तो ये थोड़ा सा इजी वाले टॉपिक होते हैं, तो आप इस तरीके के टॉपिक को आप करके जाओगे। ये फिफ्टीन मार्क्स का है। तो देखो यहाँ पे इसको कैसे बैलेंस बनाया, ट्वेंटी मार्क्स का पूछ लिया इसमें क्या आपका आ, क्या बोलते हैं Vector Analysis, फिफ्टीन मार्क्स का ओडी और फिफ्टीन मार्क्स का जो है वो स्टैटिक्स। फिर क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट के ए में दो क्वेश्चन है, दोनों ही क्वेश्चन जो है वो ओडी से रिलेटेड है, ठीक है। और ओडी के अंदर जो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन, ये वाला जो क्वेश्चन है ये first order but higher degree वाला क्वेश्चन है, उस टॉपिक में आप इस क्वेश्चन को पढ़ोगे। वहीं पे जो सेकेंड वाला देखोगे तो एक आपको टॉपिक मिलेगा होमोजीनियस, है ना, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, तो ये उस टॉपिक से मिलेगा। और देखोगे कि दोनों के लिए दस दस मार्क्स, तो दोनों को मिला के जो है वो ट्वेंटी मार्क्स यहाँ पे बनता है। इसके बी नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो जो बी नंबर क्वेश्चन है वो अगेन स्टैटिक्स का क्वेश्चन है।
और ये 15 मार्क्स का है। और स्टैटिक्स में कहाँ से है, तो बताया था कि इक्विलिब्रियम और वर्चुअल वर्क जो है वो आसान होता है, तो ये वर्चुअल वर्क से रिलेटेड टॉपिक है। और जो क्वेश्चन नंबर सी है ये अगेन आपका Vector Analysis का टॉपिक है, और Vector Analysis में जो गॉस थ्योरम है, डाइवर्जेंट थ्योरम, उससे रिलेटेड जो है वो आपको ये यूज करके आपको फाइंड करने हैं, फॉर्म करने हैं सरफेस, ठीक है। तो कुल मिला के जो है वो ये हमारा टॉपिक मिला हुआ है। तो ओवरऑल इस डिस्कशन से हमारा क्या निष्कर्ष निकला है, अगर इसको हम लोग जानने की कोशिश करें तो कुछ ऐसे कह सकते हैं कि कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है जिसको आप पूरी तरीके से छोड़ सकते हो। तो हमने देखा कि डायनेमिक्स वाला में इस बार 2023 में डायनेमिक्स वाला को कंपलसरी बनाया है। क्यों? अब ध्यान से देखना, डायनेमिक्स वाला मैंने बताया कि थोड़े से टफ टाइप के होते हैं स्टैटिक के कंपेयर में, तो स्टैटिक्स पे बच्चे काफ़ी ध्यान देते हैं, डायनेमिक्स को इग्नोर करते हैं। लेकिन डायनेमिक्स को इग्नोर करना भारी पड़ सकता है, क्योंकि कंपलसरी में अगर क्वेश्चन है उसको आप छोड़ोगे तो आपके मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। तो कम से कम उस टॉपिक के तो आपको प्रिपेयर करने ही है जो कंपलसरी के अंदर आते हैं। और आप, मैंने सारे topics का नाम बताया है, शॉर्ट में ही बताया है, पूरा लिखा नहीं, लेकिन आप इस वीडियो को अगेन देखना और किसी नोटबुक वगैरह पे नोट कर लेना कि कौन से टॉपिक से कौन कौन से क्वेश्चन आया है। जब आप प्रिपेयर करोगे इन topics को तो आपको ध्यान रहेगा। और बाकी के 2018 से लेके लगभग 2022 के सब जो हैं वो मेरा एनालिसिस मिल जाएगा, वीडियो लिस्ट में भी आप देख सकते हो, यहाँ पर भी देख सकते हो, तो ये अवेलेबल है। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं इसी के, इसी साल के जो दूसरे पेपर हैं उसके डिस्कशन में। तब तक के लिए जय हिंद।